बीपीएससी टीआरई थर्ड में फॉर्म सबमिट करने को लेकर बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थियों के मन में अभी भी आप लोग के संशय बना हुआ है कि हम अपना टीआरई थर्ड के लिए फॉर्म सबमिट करें या फिर न करें, क्योंकि बीपीएससी की तरफ से अभी तक जो आपकी रिक्तियां हैं वो आपकी जारी नहीं की गई हैं कि जिले वाइज, वर्ग वाइज और विषय वाइज टीआरई थर्ड में आपकी टोटल कितनी जो है आपकी वैकेंसी रहेगी। ये तो आपकी वैकेंसी को लेकर हो गया, लेकिन एक चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि यदि आप लोग टीआरई थर्ड में सीरियसली जो है वो शामिल होना चाह रहे हैं तो यहाँ पर जो आप लोग का मेन फोकस होना चाहिए वो आपके यहाँ पर तैयारी को लेकर होना चाहिए, क्योंकि बीपीएससी की तरफ से जो आपका टीआरई थर्ड का एग्जाम डेट बताया गया था कि मिड मार्च 2024 में आप किसी भी तरीके से टीआरई थर्ड का एग्जाम जो है कंडक्ट करा लेंगे, तो उसी डेट को आपका जो बीपीएससी टीआरई थर्ड का एग्जाम है वो आपका यहाँ पर होने वाला है, जो कि आपके पास मुश्किल से एक महीने का भी समय आपके पास यहाँ पर नहीं बचा हुआ है, यानी एक महीने से भी कम समय आपके पास यहाँ पर बचा है टीआरई थर्ड के एग्जाम को लेकर। तो पूरा फोकस आपके तैयारी को लेकर होना चाहिए। जितने भी शिक्षक अभ्यर्थी अपना टीआरई थर्ड का फॉर्म सबमिट कर दिए हैं तो बहुत अच्छी बात है, और आप लोग को यहाँ पर रिक्तियों को लेकर तो थोड़ा सा भी आप लोग को यहाँ पर नहीं देखना चाहिए, बस आप लोग का जो मेन फोकस होना चाहिए वो आपके यहाँ पर तैयारी को लेकर होना चाहिए। बाकी जितने अन्य जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं आप लोग अपना टीआरई थर्ड का फॉर्म सबमिट नहीं किए हैं और आप लोग रिक्तियों को लेकर इंतजार करें कि रिक्तियां आ जाएंगी उसके बाद ही हम यहाँ पर टीआरई थर्ड का फॉर्म सबमिट करेंगे। तो देखिए एक आध दिन बस आप यहाँ पर इंतजार जो है करिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो आप लोग का फॉर्म सबमिट करने का अंतिम तिथि बीपीएससी की तरफ से आपका दिया गया तो तेईस फरवरी दो हज़ार चौबीस, जो कि बिना विलंब शुल्क दिए, और यदि आप यहाँ पर विलंब शुल्क देते हैं तो पच्चीस फरवरी दो हज़ार चौबीस तक आप अपना टीआरई थर्ड का फॉर्म जो है वो सबमिट कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर आप दो दिन इंतजार जो है कर लीजिएगा। यदि दो दिन में यदि मान लीजिए रिक्तियाँ आ जाती हैं तो बहुत अच्छी बात है, या फिर रिक्तियाँ नहीं आती हैं और बीपीएससी की तरफ से ऑफिशियल कोई आपके पब्लिक नोटिस जो है वो जारी कर दिए जाते हैं कि जो आप लोग का फॉर्म सबमिट करने का अंतिम तिथि है वो आपका यहाँ पर विस्तार किया जाता है, क्योंकि अभी जो आपकी रिक्तियाँ उसमें यहाँ पर आपका डिले वगैरह होगा। तो मान लीजिए ये भी आपके लिए सही रहेगा, क्योंकि आपको जो लास्ट डेट है यदि वो आपका पता चल गया हो तो ये भी आपके लिए सही रहेगा। आप यहाँ पर रिक्तियों को लेकर इंतजार कर, कर लीजिएगा। और यदि मान लीजिए आपका रिक्तियों को लेकर रिक्तियाँ आपकी नहीं आती हैं बीपीएससी की तरफ से, अभी तो, मतलब एक आध दो दिन में आपका रिक्तियाँ नहीं जारी किया जाता है और ना ही कोई ऑफिशियल कोई ऑथेंटिक आपका न्यूज़ वगैरह या फिर कोई नोटिस वगैरह जारी किया जाता है, तब यहाँ पर आप लोग बीपीएससी टीआरई थर्ड का अपना फॉर्म मतलब बीपीएससी टीआरई थर्ड का जो आपका फॉर्म होगा वो आप यहाँ पर अपना सबमिट जो है कर लीजिएगा। क्योंकि यहाँ पर देखिए जो आपका रिक्तियाँ हैं, रिक्तियाँ आने से बस आपको एक ही बेनिफिट है, वो आपका यहाँ पर ये बेनिफिट है कि जो आप लोग फॉर्म सबमिट करते टाइम तीन जिला का आप लोग यहाँ पर चयन करते हैं तो उसमें बस यहाँ पर आपको ये बेनिफिट है कि जैसे मान लीजिए जो आप लोग अपने मन से जो जिला होगा उसे आप यहाँ पर चयन कर पाएंगे। और आप मान लीजिए जिस वर्ग के टीचर हैं और जिस सब्जेक्ट के टीचर हैं, और यदि मान लीजिए आप आरक्षण के श्रेणी में होंगे तो आप रिक्तियां जो है वो देख लेंगे कि आप जिस जिले को सेलेक्ट करने जा रहे हैं उस जिले में आपके लिए और आपके विषय के लिए और आपके वर्ग के लिए और जो भी आपका आरक्षण का श्रेणी होगा उसमें आपके टोटल कितनी वैकेंसी है, तो उसी के आधार पर ये जो आपका तीन जिला है उसे आप यहाँ पर आप लोग जो है वो चयन करते हैं। तो बस यही आप लोग यहाँ पर बेनिफिट जो है वो रहता है। और हालांकि इसमें भी आप देखेंगे टीआरई फर्स्ट में, टीआरई टू में बहुत सारे इस तरीके के आपके मामले हुए थे, बहुत सारे शिक्षकों का अधिक मतलब अच्छा खासा नंबर था, उसके बाद भी ये जो आपका तीन जिला था इस तीन जिला में से आपको कोई जिला मिला ही नहीं था। मतलब एक तरीके से देखेंगे तो बस ये आपका फॉर्मेलिटी के मतलब आधार पे आप लोग का तीन जिला विकल्प दिया जाता है, लेकिन जो आप लोग को जिला आवंटन किया जाता है बीपीएससी की तरफ से वो देखेंगे एक तरीके से मानेंगे तो रैंडम तरीके से आप लोग का यहाँ पर जो जिला है वो आप लोग को यहाँ पर जो है वो दे दिया जाता है। लेकिन बहुत सारे अभ्यर्थियों का जो आपका तीन जिला होता है, तीन ही जिला में से आप लोग को यहाँ पर दिया जाता है। तो इसलिए यहाँ पर क्या है कि आप लोग इसका इंतजार करें तो एक दिन, एक आध दिन बस आप यहाँ पर इंतजार जो है कर लीजिएगा, क्योंकि अब यहाँ पर आपका हो जाएगा बीस तारीख और फिर बीस इक्कीस, फिर उसके बाद आप मान लीजिए बाईस तारीख को यदि आप यहाँ पर इंतजार करना चाहते हैं तो बाईस तारीख को अपना फॉर्म जो है वो सबमिट कर लीजिएगा। बाकी आपको लगता है कि नहीं अब हम यहाँ पर इंतजार नहीं करेंगे तो आप अपना टीआरई थर्ड का फॉर्म सबमिट करके जो आपका पूरा फोकस होना चाहिए वो आपके यहाँ पर तैयारी पर होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर रिक्तियाँ आपकी थोड़ा सा डिले भी होता है। तो आप लोग को तो पता है ना कि टीआरई थर्ड में टोटल जो आपकी वैकेंसी होगी वो आपके यहाँ पर सतासी हज़ार वैकेंसी होगी, जो कि दोनों डिपार्टमेंट को मिलाकर आपकी सतासी हज़ार वैकेंसी है। एक तो आपका शिक्षा विभाग और दूसरा आपका अनुसूचित जाति तथा जनजाति कल्याण विभाग। और जितने भी जो शिक्षक हैं आप लोग फॉर्म सबमिट करें तो दोनों डिपार्टमेंट का जो आपका वैकेंसी है उसको आप लोग मतलब दोनों डिपार्टमेंट की जो वैकेंसी है उसके लिए आप लोग यहाँ पर आवेदन जो है करें तो एक तरीके से जो आपका सतासी हज़ार सीट है उसके लिए आप लोग यहाँ पर अपना फॉर्म जो है वो आप यहाँ पर सबमिट जो है करें। तो ये आपकी रिक्तियों को लेकर है कि आप लोग यहाँ पर इंतजार करें तो बस आप यहाँ पर एक आध दिन और यहाँ पर इंतजार करिएगा, नहीं तो आप अपना टीआरई थर्ड के लिए फॉर्म जो है वो सबमिट कर दीजिएगा। मैक्सिमम जो शिक्षक हैं उनके तरफ से फॉर्म जो है वो टीआरई थर्ड का सबमिट जो है कर लिया गया है। बाकी बहुत सारे शिक्षक हैं, मतलब ये थोड़ा बहुत संख्या नहीं, लाखों शिक्षक हैं जो आप लोग वैकेंसी को लेकर इंतजार कर रहे हैं। थोड़ा सा ये भी है कि पता चले कि फॉर्म सबमिट कर दें और पता चले कि वैकेंसी आपकी दस हज़ार बीस हज़ार आई, तो ऐसा नहीं है। आपका जो वैकेंसी सतासी हज़ार को लेकर बोला गया है, सतासी हज़ार ही आपके यहाँ पर वैकेंसी जो है आपकी रहेगी। देखिए एग्जाम डेट को लेकर तो एग्जाम डेट का आपका यहाँ पर पूरा जो है वो तैयारी आपका चल रहा है, क्योंकि आप यहाँ पर देखेंगे आज का ही न्यूज़पेपर है जो कि ये आपका न्यूज़पेपर बेतिया का है, जिसमें आपके एग्जाम डेट को लेकर यहाँ पर आपका बोला गया है, जो कि सभी चीज़ जो भी शिक्षा विभाग के अधिकारी होते हैं उनका यहाँ पर ए, मतलब ए, मतलब उनके ही जो भी यहाँ पर शिक्षा विभाग के अधिकारी होते हैं उनसे यहाँ पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वगैरह के माध्यम से हर एक चीज़ आपका मीटिंग वगैरह रहता है। तो इसमें जो आप लोग का टीआरई थर्ड का एग्जाम डेट को लेकर यहाँ पर आपका एक संभावना जो आपका व्यक्त किया जा रहा है, और देखिए ये जो आपका संभावना होता है लगभग आपका फिक्स ही रहता है, क्योंकि अभी आपका यदि ऑफिशियल के तौर पर आपका बोल दें तो वो यहाँ पर आपका दिक्कत हो जाता है, तो इसलिए आप देखेंगे डेट को लेकर तो बस यहाँ पर आपका संभावना बताया जाता है, लेकिन वो एक तरीके से आपका फिक्स ही रहता है कि उसी डेट को जो आपका एग्जाम हो या फिर जो भी यहाँ पर आपका डेट दिया रहता है वो आपका एक तरीके से फिक्स ही रहता है। तो टीआरई थर्ड को लेकर आप यहाँ पर देखेंगे तो तीन डेट यहाँ पर आपका दिया गया है, जो कि आपका यहाँ पर है नौ मार्च और पंद्रह मार्च और सोलह मार्च, तीन दिन यहाँ पर क्या है कि जो आपका टीआरई थर्ड का होगा वो आपका यहाँ पर एग्जाम बीपीएससी की तरफ से आपका कंडक्ट कराया जाएगा, जो कि मार्च में ही मार्च में ही आपका यहाँ पर एग्जाम होगा, यानी अगले महीने जो आपका मार्च है मार्च में यहाँ पर आपका एग्जाम होगा। और यहाँ पर जो आपके सेंटर को लेकर है तो वो आपके जो जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं उनके तरफ से यहाँ पर बोला गया है कि जो आपका जिला मुख्यालय होगा, जिला मुख्यालय के आसपास ही टोटल यहाँ पर बत्तीस आपके परीक्षा केंद्र यानी जो आपके एग्जामिनेशन सेंटर है वो आपके यहाँ पर बनाए जाएंगे। और जितने भी यहाँ पर बत्तीस एग्जामिनेशन सेंटर है उन सभी पे यहाँ पर डिटेल वगैरह को लेकर आपका जांच वगैरह यहाँ पर चल रहा है और 20 फरवरी तक यहाँ पर कंप्लीट जो भी आपके एग्जामिनेशन सेंटर होंगे वहाँ से आपका डिटेल जो है वो चला जाएगा। यहाँ पर जो भी आपका एग्जामिनेशन सेंटर पे जो भी आपका व्यवस्था वगैरह है हर एक चीज़ आपका कंप्लीट है या फिर उसमें किसी भी तरीके का आपका कोई मतलब कमी वगैरह है, यदि कमी है तो उसको यहाँ पर पूरा वगैरह किया जाए। तो इस चीज़ को लेकर जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर है उसका यहाँ पर काम जो है वो चला है। और यहाँ पर संख्या जो है आपका बताया गया कि जो आपका बेतिया होगा इसमें लगभग तीस से पैंतीस हज़ार जो शिक्षक होंगे उनका उनका यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट कराने को लेकर यहाँ पर आपका संख्या निर्धारित करके ये आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है उसका यहाँ पर मैनेज जो है आपका किया जाएगा। हालांकि यहाँ पर टोटल कितने अभ्यर्थी आवेदन करते हैं और उसके बाद कितने यहाँ पर ये कितने शिक्षकों का यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर बनाया जाएगा, ये तो टोटल आपके कंप्लीट फॉर्म सबमिट करने के बाद ही यहाँ पर पता चलेगा। लेकिन एक मतलब एक एक आधार जो आपका डाटा है वो आपका यहाँ पर लिया जा रहा है कि तीस से पैंतीस हज़ार जो शिक्षक होंगे उनको यहाँ पर जो आपका बेतिया जिले है तो इसमें बेतिया जिले में आप लोग का एग्जाम जो है कंडक्ट कराया जाएगा और यहाँ पर आपके व्यवस्था वगैरह को जो है आपका लेकर मतलब दिया गया है। तो आप एक तरीके से समझ सकते हैं कि यदि आप लोग का जो एग्जाम का तैयारी है वो आपके यहाँ पर जिला शिक्षा पदाधिकारी की तरफ से या फिर जो भी यहाँ पर शिक्षा विभाग के अधिकारी हैं उनके तरफ से इस तरीके से आपका किया जा रहा है और एक आपका एग्जाम डेट जो है उसको लेकर भी आपका यहाँ पर बताया जा रहा है। तो लगभग आप यहाँ पर मान सकते हैं। और बीपीएससी का तो आप सभी लोग को पता ही होगा कि जो आपका एग्जाम डेट है वो आपका टलता नहीं है, भले जो आपका एग्जाम डेट हो या फिर रिजल्ट हो समय से समय से पहले ही आपका यहाँ पर जो है आपका आ जाता है। तो इसलिए जो आपका तीन डेट दिया गया है इसमें आप लोग यहाँ पर तैयारी जो है करिएगा। देखिए इसमें देखेंगे तो काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर गैप आपका नौ के बाद यहाँ पर पंद्रह आपका दिया गया है। तो हो सकता है कि सबसे पहले आपका पी आर टी यानी प्राइमरी टीचर का एग्जाम हो, फिर उसके बाद यहाँ पर आपका जूनियर और फिर उसके बाद आपका माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का इस तरीके से आपका एग्जाम जो है कंडक्ट कराया जाए। बाकी कुछ दिन के बाद हर एक चीज़ आपका डिटेल जो है पता चल जाएगा कि नौ तारीख को किन का होगा और पंद्रह तारीख को किन का होगा और यहाँ पर आपके सोलह तारीख को किन का जो है आपका, आपका एग्जाम जो है कंडक्ट कराया जाएगा। हालांकि सोलह तारीख को ऐसा भी हो सकता है कि जो उच्च माध्यमिक के शिक्षक होंगे सिर्फ सोलह तारीख को ही इनका एग्जाम जो है आपका कंडक्ट कराया जाए और पंद्रह तारीख को यहाँ पर आपका वहीं जो आपके जूनियर के टीचर होंगे और फिर उसके बाद यहाँ पर जो आपके माध्यमिक के टीचर होंगे उनका और यहाँ पर नौ तारीख को प्राथमिक का। बाकी हर एक चीज़ आपका डिटेल कुछ दिन के बाद यहाँ पर पता चल जाएगा कि कौन से डेट को कौन से जो शिक्षक हैं उनका यहाँ पर एग्जाम जो है कंडक्ट कराया जा रहा है। लेकिन आप यहाँ पर जो आपका नौ मार्च और दस मार्च आप यहाँ पर मानकर अपनी तैयारी जो है वो कर सकते हैं कि दस मार्च तक आपको इस तरीके से तैयारी करना है कि जो भी यहाँ पर आपका तैयारी वगैरह है आप यहाँ पर दस दस मार्च कहाँ दस नौ नौ मार्च को तो यहाँ पर आपका एग्जाम डेट ही दिया गया है, तो आप यहाँ पर पाँच मार्च जो है आप यहाँ पर समझ सकते हैं। और पाँच मार्च यहाँ पर समझेंगे तो आप लोगों को पता ही होगा कि मुश्किल से आपके पास यहाँ पर पंद्रह दिन का समय जो है वो यहाँ पर आपका बचा हुआ है। तो आप अपनी तैयारी जो है वो करते रहेगा और टीआरई थर्ड में आप यहाँ पर शामिल हो रहे हैं तो आप लोग रिक्तियों को लेकर तनिक भी आप यहाँ पर मत सोचिएगा, क्योंकि रिक्तियों को लेकर आप यहाँ पर इंतजार करेंगे तो लगभग यहाँ पर भी इसमें भी आप लोग का पाँच दिन का जो समय है वो आपका यहाँ पर जो है वो चल जाएगा। तो ये आपका टीआरई थर्ड के एग्जाम को लेकर अपडेट हो गया। बाकी जैसे भी आपके अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन वगैरह आते हैं तो आप सभी लोग को पता ही होगा कि इस platform right to education India जो हम शेयर कर देते हैं। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.